तो इसी पूरे मामले पर न्यूज इजन्सी एनाई ने बात की प्यूश मिश्रा से अक्टर है और उन्होंने भी एक तरीके से ये कहा कि मुझे भी समझ नहीं आता है कि भई क्या मतलब है आपके पास एक कहानी है आपके पास कंटेंट है उसमें आप जबरदस्ती वल्गारिटी क्यों फूसने में समझ नहीं आता है तो मुझे लगता है ये खत्म होना चाहिए तो क्या कुछ कहा प्यूश मिश्रा ने ये तो हम आपको सुनवाएंगे ही साथी साथ प्यूश मिश्रा ने ये भी कहा कि जिस तरीके से पूरी कॉंट्रोवर्सी हो रही है मिर्जापूर को लेकर दिस तरीके से कॉंट्रोवर्सी हो रही है तांडव को लेकर उस पर उनसे उनकी राय मांगी गई तो उन्होंने पता है क्या कहा उन्होंने कहा मुझे कोई कॉंट्रोवर्सी क्रियेट नहीं करनी है इसलिए मैं कुछ नहीं कहूँगा इन सब चीजों पर प्यूश मिश्रा का क्या कुछ बयान है आप खुद सुनिए आपक्टरश की लिए बागी जहां तक वल्गेर्टी ए तो उस पर तो मैं तो मैं तो उस पर बैन लगना चाहिए अरे यार विना किसी वात के साथ जोरूत नहीं है उसके फिर भी ठूस दोस्त जरूत नहीं है जार में पांना का भी डावल मचावा है और मिर्जापूर पर जो ए ना पर भी खराब से लुए और कोई कमेंट नहीं में सब्सक्राइब कोई कमेंट निवेड़ से खामा का कॉंट्रवर्सी करने से कुई फायदा नहीं है ना कोई कोमेंट नहीं वरस्कों अब जो आज जादा एक्टिव आज कल आज कल तो इसने का एक्टिव बुलाया बुलाया फिर चोड़ दिया आज जिस मातरा में लोग ले रहे हैं उस मातरा में मेरे खाल से किसी को आपते नहीं है हाँ अगर वाकई यह चापा मारे उन लोगों पर जो एक्टिव लेते हैं तो फिर जो है कुछ प्राब्लम हो सकती है वह करते नहीं है जितने चापा मारे हैं वही आपके 100 ग्राम 200 ग्राम इससे कुछ फरक नहीं पड़ता नहीं जो बड़े बड़े आपके मतलब बड़े लो